Welcome to my channel. और आज हम क्वेश्चन पेपर 2019 के न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे। जैसे लास्ट पार्ट में हम एट्थ न्यूमेरिकल की बात कर रही थी, ठीक है। अब इसकी इंटरनल चॉइस भी यहाँ पर, तो इसको भी सोल्व कर लेते हैं। तो देखो किस तरीके से, सबसे पहले इंटीग्रेशन मान लिया, सही है। अब इसके बाद एक छोटी सी बात बताई थी आपको, या फिर कहो कि एक रूल था, ठीक है ना, जो हमने 1 से 28 रूल सीखे थे इंटीग्रेशन के चैप्टर में, प्लेलिस्ट से वो सीख सकते हो आप, ठीक है। तो वहाँ पर एक रूल बताया था कि log x का डायरेक्ट हम इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, सही है। तो इसी वजह से इंटू में 1 लेके चल पड़ो बस, और इसके बाद क्या कर दो, u इंटू we, सही है। और u इंटू we के लिए जैसे आपके पास ट्रिक होती है ये वाली, सही है, आईलेट, सही है। इसमें जो राइट हैंड साइड है उसको मतलब हम v मानते हैं और लेफ्ट हैंड साइड में u, जिस भी दो के हिसाब से बात हो रही हो। यहाँ पर आप डायरेक्ट कह सकते हो, ठीक है ना। इस बात का मतलब जैसे कुछ इस तरीके से। अब एक बात बताओ, जो ये ट्रिक आपके पास आईलेट, इसमें वन टाइप की चीज़ है, वन का मतलब है कोई भी कांस्टेंट वैल्यू, सही है। कांस्टेंट वैल्यू की थोड़ी ना बात होती है। तो इस बात का मतलब यहाँ पर ये कह दो कि इस बात से भी आप समझ सकते हो यहाँ पर कि हमें log x का इंटीग्रेशन नहीं आता, और जिसका इंटीग्रेशन मुश्किल हो उसको यू से चूज किया जाता है। ये छोटी सी बात है यहाँ पर, सही है। तो बस यहाँ पर u इंटू we का फॉर्मूला लिखना चाहो आप लिख सकते हो, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर तो u इंटू we का अपनी अपनी चॉइस है, डायरेक्ट फॉर्मूला याद हो, मतलब अगर अप्लाई तो कर लिया, अगर मतलब रिजल्ट लिखना चाहते हो, ठीक है ना। तो क्या होता है u इंटू we का फॉर्मूला कि u तो एज इट इज, इंटीग्रेशन होगा v का, जिसका मतलब आसान है, सिंपल सी तो ये बात है, सही है। फिर माइनस साइन फॉर्मूले वाला, ठीक है। फिर किस तरीके से कि एक बार तो डिफ्रेंसिएशन होगा पहले का, ठीक है, वही v का इंटीग्रेशन होगा, और फिर इस सारे का एक बार दोबारा से इंटीग्रेशन होगा, ठीक है, और प्लस सी कोई कांस्टेंट के लिए, सही है। तो बस यहाँ पर वही अप्लाई किया हुआ, डायरेक्ट कैलकुलेशन है छोटी सी, ठीक है। तो बस कह दो यहाँ पर डायरेक्ट ये u मान लिया, ये v मान लिया हमने, सही है। तो u as it is, v का integration minus sign formula put कर दिया, इसके बाद कैलकुलेट कर लो ये टर्म एज इट इज। तो 1 का integration with respect to x, constant का कांस्टेंट इंटू एक्स, इस बात का मतलब यहाँ पर ये भी है, ठीक है। तो बस इसके बाद माइनस साइन, इसका डिफ्रेंसिएशन। अब देखो ये छोटे से फॉर्मूले हैं, ठीक है ना। log x सबसे पहले पावर रूल, तो पावर रूल क्या थी डिफ्रेंसिएशन की पावर रूल कि पावर आगे पावर में से एक कम, ठीक है, फिर इनटू में बेस का, तो बेस क्या आपका यहाँ पर log x, तो log x का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, वन बाई एक्स फॉर्मूला होता है, सही है। फिर x का भी इनटू में वन भी यहाँ पर, और ये एक्स कौन सा है, ये इंटीग्रेशन ऑफ वन, सही है। इस तरीके से बस कैलकुलेट करना आपने, सही है। तो बस इसके बाद थोड़ा सा और सोल्व कर लो, सिंप्लीफाई कर लो इसको, एक्स से एक्स कैंसिल, तो क्या बचा, जैसे टू तो कांस्टेंट है, बाहर आ गया, सही है। अब देखो यहाँ पर क्या बचेगा आपके पास, log x into one, वही बात यहाँ पर दोबारा अप्लाई कर दो कि log x का इंटीग्रेशन हमें आता नहीं, तो एक बार और u इंटू we है और कैलकुलेशन से ये रिजल्ट मिल जाएगा, बेसिक कैलकुलेशन है, सही है। इस तरीके मतलब एक छोटी सी बात थी इस न्यूमेरिकल में कि log x का हम डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, तो इसलिए इंटू में वन लेके चलना पड़ता है। तो इस तरीके से ये बात आप कह सकते हो। तो अब इसके बाद तो अब जैसे नेक्स्ट न्यूमेरिकल है, ठीक है ना, कि फॉर्म डिफरेंशियल इक्वेशन कब जब कोई कर्व दी हुई है आपको, सही है भाई, एलिमिनेटिंग, देखो अब वही थी कि पॉजिटिव थिंकिंग काम करती है, ठीक है ना। अब हो सकता है ये ना लिखे तो फिर बताओ, फिर भी तो हमें बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए ना, मतलब जब डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी हो इस तरीके से आप चीज़ें याद रख सकते हो कि तीन काम होंगे, ठीक है ना। कौन कौन से, सबसे पहला काम, ठीक है ना, कि जितने आर्बिट्रेरी कांस्टेंट होंगे इक्वेशन के अंदर, ठीक है, उतनी बार डिफरेंशिएशन होगा। तो जैसे यहाँ पर आपको बता भी रखा है कि एम और ए दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, तो मतलब दो बार डिफरेंशिएशन क्यों हुआ, सही है। अब यहाँ पर एक और बात है, हो सकता है आपको न्यूमेरिकल में हर बार जरूरी नहीं कि मतलब ये चीज़ लिखा हो पहले से, ठीक है ना, कि मतलब आपको बताए कि आर्बिट्रेरी कांस्टेंट कौन सी है, ये बेसिक भी आपको पता भी होना चाहिए। मतलब प्लस टू क्लास में जो वेरिएबलों की बात होती है ना, वो आपको हमेशा ही एक्स और वाई में नजर आएंगे, सिंपल सी तो ये बात है, ठीक है। जब भी वेरिएबलों की बात होती है, मतलब कोई भी इक्वेशन दी हुई हो, मैक्सिमम हो सकता है जेड, ये कह सकते हो आप थ्री डी के हिसाब से, सही है। तो यहाँ पर तो डायरेक्ट ये मतलब बचे हुए कांस्टेंट का काम कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। एक तो ये पहली चीज़ की उतनी बार डिफरेंशिएशन, उसके बाद दूसरा वर्किंग रूल क्या होता है कि आंसर में जो फाइनल आंसर होगा ना, उसमें वही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नज़र ना आ जाए। जैसे देखो ये आंसर आया कैलकुलेशन के बाद, तो इसमें जैसे न्यूमेरिकल के हिसाब से एम और ए नहीं आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद तीसरी चीज़ कि जो मैक्सिमम डेरिवेटिव है ना आंसर में, वो आना कंपलसरी है। तो मतलब जैसे यहाँ पर कैलकुलेशन के हिसाब से बात करो कि दो बार डिफरेंशिएशन हो रहा है, मतलब आंसर में ये वाली टर्म आनी जरूरी है, ठीक है। पहली आए ना आए, वाई आए ना आए, हमें कोई मतलब नहीं, ये आना कंपलसरी है, सही है। तो बस ये तीन बातें हैं डायरेक्ट कैलकुलेशन की हुई, एक बार differentiation with respect to x basic rule, ठीक है। इस तरीके से वाई स्क्वायर का क्या हो जाएगा, सबसे पहले पावर रूल अप्लाई कर दिया, फिर वाई का with respect to x d y by d x calculation है यहाँ पर, सही है। फिर यहाँ पर जब यहाँ पर करोगे, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, दो फंक्शन में मल्टीप्लाई है, तो मतलब u इंटू we किसका, यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन वाला अप्लाई होगा, ठीक है ना। लिखना चाहो फॉर्मूला लिख दो या फिर डायरेक्ट भी याद रहता है, ठीक है ना, कि एक, एक बार तो एक बार जो जैसे मान लो पहला फंक्शन है जी टी, दूसरे का differentiation with respect to x, एक बार तो था तो दो बार हो जाएगा, सही है। फिर प्लस का साइन फॉर्मूले वाला, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा कि दूसरा, जैसे अब पहली बार तो पहला एज it is, तो अगली बार दूसरा एज it is, इसको आप कह सकते हो इस तरीके से था, ठीक है। होगा किसका, वाई का, वाई का with respect to x, d y by d x, तो इसलिए पावर दो, ठीक है। कलाकारी मत कर देना यहाँ पर कि डबल डिफ्रेंसिएशन, डबल डिफ्रेंसिएशन अलग चीज़ है। ये चीज़ जो रिजल्ट मिल रहा है ना आपको, ये कुछ इस तरीके से आया रिजल्ट कि यहाँ पर, ठीक है ना, मतलब यहाँ पर पावर दो कहाँ से आ गई, ठीक है, बेस में पावर ऐड हो जाती है, तो इसलिए वन प्लस वन है यहाँ पर एक्चुअल में, सही है। फिर कैलकुलेशन से माइनस एम आया, ठीक है, तो बस आंसर ये हो सकता था अगर आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं होता, मतलब एम एलिमिनेट करो, सिंपल सी बात है। कहाँ से, दो चॉइस आपके पास, ठीक है, लेकिन वो चूज करो जिसमें ए भी ना आ जाए। मतलब मान लो आपने यहाँ से एम निकाल लिया, उसका कोई फायदा नहीं, फिर आंसर में ए आएगा, वो एलिमिनेट करना, तो क्या करो, यहाँ से एम निकाला, पुट कर दिया, कैलकुलेशन आ जाएगी, केवल रिजल्ट है और कुछ नहीं, ठीक है ना। केवल सीखना क्या था ये, सही है। अब इसके बाद नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ बढ़ लेते हैं। तो जैसे, तो अब जैसे नेक्स्ट न्यूमेरिकल आपके पास, ठीक है ना, कि फाइंड ए यूनिट। अब जैसे ये न्यूमेरिकल है, ये थोड़ा सा स्पेशल कह सकते हो आप, ठीक है। स्पेशल कहाँ पर, चलो उसकी भी बात कर लेते हैं, ठीक है ना। मतलब प्लस टू क्लास तक तो है ये बेसिक न्यूमेरिकल, ठीक है, लेकिन जब आप कहीं पर मतलब कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दो, ठीक है ना, वहाँ पर इस टाइप का न्यूमेरिकल आ जाए, उस केस में ये स्पेशल बन जाएगा, ठीक है। क्यों बन जाएगा अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो अब, ठीक है ना, कि find a unit vector perpendicular to the both, ये कंडीशन है, सही है। अब जिसको केवल न्यूमेरिकल यहाँ तक दिख रहा ना, वो समझ लो उसका बेसिक कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है, कि कोई यूनिट वेक्टर निकालो जो दो के परपेंडिकुलर है, और देख लो ए क्रॉस बी का जैसे फॉर्मूला होता है ये चीज़ सही है, लेकिन उसमें हमने एक बात बताई थी कि ए क्रॉस बी क्या होता है, जैसे क्रॉस प्रोडक्ट का दूसरा नाम वेक्टर प्रोडक्ट, मतलब इस सारे का रिजल्ट एक वेक्टर आएगा, सिंपल सी तो ये बात है, सही है। तो यहाँ पर ये बात क्यों लिख दी, ठीक है। उसके बाद ए क्रॉस बी भी एक वेक्टर है जो दोनों के परपेंडिकुलर ए और बी की, इतनी बात है सही, लेकिन हमें क्या निकालना था, यूनिट, ठीक है ना। तो मतलब हमें तो यूनिट वेक्टर चाहिए। अब यूनिट वेक्टर और सिंपल वेक्टर में तो डिफरेंस है, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होगा और इसका कुछ भी हो सकता है, हाँ स्पेशल के केस में इसका वन हो सकता है, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसी तरीके मतलब हमें आंसर में एक तो चॉइस क्या है कि एन कैप निकाल दो, एन कैप एक यूनिट वेक्टर होता है इस फॉर्मूले में जो दोनों ए और बी के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से इतनी बात सही है। अब आपके पास चॉइस है, हो सकता है किसी को ये फॉर्मूला याद ना रहे, सही है। तो मतलब क्या करो, ए क्रॉस बी लिखा, ठीक है ना, तो बस ए क्रॉस बी दो वेक्टर दिए हुए हैं, क्रॉस प्रोडक्ट का बेसिक फार्मूला डिटर्मिनेंट की हेल्प से निकाल दिया, बस यहाँ पर वो वाली चीज़ याद रख लेना, मतलब डिटर्मिनेंट में, ठीक है ना। मतलब इस बात का यहाँ पर ये चीज़, ये माइनस साइन कहाँ से आ गया, यहाँ पर प्लस था माइनस कहाँ से आ गया, ठीक है, ये चीज़। बस इसके बाद छोटी सी कैलकुलेशन है। उसके बाद चॉइस क्या आपके पास कि जैसे कोई वेक्टर निकाल लिया, ए क्रॉस बी क्या है कि जो सिंपल वेक्टर है ये कह दो, ठीक है ना, जो दोनों के परपेंडिकुलर, लेकिन हमें रिजल्ट में यूनिट वेक्टर चाहिए था, तो यूनिट वेक्टर की छोटी सी बात अप्लाई कर दी। यूनिट वेक्टर होता क्या है, सिंपल सी बात है, मान लो समझ चलो ए और बी यूज हो रही है, सी वेक्टर के हिसाब से समझ लो, तो किसी यूनिट वेक्टर को कैप से रिप्रेजेंट किया जाता है, तो क्या करो, ऊपर वेक्टर नीचे मैग्नीट्यूड कर दो, सही है। इस ए क्रॉस बी को थोड़ी देर के लिए, जैसे इसका रिजल्ट एक वेक्टर आएगा उसको आप सी कैप सोच लो, तो क्या करो वेक्टर और नीचे मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, यूनिट वेक्टर आ जाएगा आपके पास। वही कर रखा है वेक्टर और नीचे इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालने का तरीका वही, कोफिशिएंटों का होल स्क्वायर करते चले जाओ, सभी को ऐड कर देना जितने भी हों, यहाँ पर दो हैं कोई बात नहीं, सही है। तो बस केवल कैलकुलेशन, एक तो तरीका बनता ही है, ये प्लस टू क्लास का, ठीक है ना, बेसिक अप्लाई कर दिया, ठीक है। अब इसके बारे में आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है ना। अब एक बात बताओ, अगर यहाँ पर हम डायरेक्ट आपके पास ये कह देते, ठीक है ना, मतलब जो रिजल्ट आपके पास है, ठीक है ना, उसमें ये कर दे तो अब हो सकता है ये बात समझ में ना आए, मतलब इसको प्रूव करना पड़ेगा, सही है। तो इसी न्यूमेरिकल की सेकंड चॉइस वो स्पेशल है, तो उस तरीके से सोल्व कर लेते हैं। तो देखो किस तरीके से, तो अब देखो आप, ठीक है ना, कि वही दो वेक्टर हैं, ठीक है। अब थोड़ा सोचो जो फॉर्मूला था आपके पास, मतलब ए क्रॉस बी वाला, ए क्रॉस बी की दोनों वेक्टरों का मैग्नीट्यूड है, साइन थीटा है और डॉट एन कैप। अब मेन बात क्या थी कि एन कैप था ना एक यूनिट वेक्टर, मतलब इस फॉर्मूले में डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दो सारी की सारी, मतलब उसमें वापस से पहले वेक्टर निकालो फिर यूनिट वेक्टर निकालो, इसमें डायरेक्ट यूनिट वेक्टर निकल जाएगा। मेन बात है ये, मतलब एन कैप निकल जाएगी, सही है। तो यहाँ पर क्या करना है, ए क्रॉस बी का, जैसे जो पहली चॉइस थी उसी ए क्रॉस बी का रिजल्ट निकाला था, ठीक है, वो पुट कर दिया, सही है। उसके बाद दो वेक्टरों का मैग्नीट्यूड, कोई वेक्टर दिया उसका मैग्नीट्यूड नहीं निकाल सकते आप, क्या करना होता है, ठीक है ना, कि मतलब वही स्क्वायर रूट के अंदर कोफिशिएंटों का होल स्क्वायर करते चले जाओ, वन का होल स्क्वायर, फिर माइनस सेवन का होल स्क्वायर, सेवन का होल स्क्वायर, जितने भी हो सभी को ऐड कर देना, तो स्क्वायर रूट ऑफ 99 हो जाएगा। कैलकुलेशन है, 99 को आप क्या लिख सकते हो, कुछ इस तरीके से, और स्क्वायर रूट में से आधी पावर बारह आ जाएगी। बेसिक कैलकुलेशन, मतलब ये कहाँ से आ गई, इसी तरीके से इसका ये कैलकुलेशन है, सही है। तो इस तरीके से अब यहाँ पर मेन बात क्या है, ये रिजल्ट भी मिल रहा है आपको जो गिवन है, ये भी मिल रहा है, लेकिन लेकिन थीटा नहीं मिल रहा, सही है। हमें थोड़ी ना पता होना चाहिए थीटा की डेफिनेशन क्या है। यहाँ पर थीटा एक एंगल है, लेकिन किस किस के बीच का, ए और बी के बीच का, सही है। यहाँ पर कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पर जो ए क्रॉस बी है वो तो ए और बी के अलग अलग से परपेंडिकुलर है, ए क्रॉस बी तो ए और मतलब ए क्रॉस बी एक बार तो ए से ए के परपेंडिकुलर है, एक बार अलग से बी के। इस बात का ये मतलब है यहाँ पर थीटा नहीं गिवन है, थीटा ए और बी के, सही है। तो मतलब यहाँ पर थीटा 90 डिग्री मत पुट कर देना, इस बात का ये मतलब था। तो मतलब एंगल निकाल लो आप, एंगल निकालने का दो वेक्टर हो, एंगल निकालने का फॉर्मूला कोस थीटा करना होता है, बस दोनों ही ऊपर डॉट नीचे दोनों का मैग्नीट्यूड, ये छोटी सी बात, मतलब फॉर्मूला और कुछ नहीं, सही है। दो वेक्टरों के बीच का एंगल निकालना सिंपल सी बात है, सही है। तो बस कैलकुलेशन से ये रिजल्ट आ जाएगा। हमें चाहिए था थीटा, ठीक है, क्योंकि हमने साइन थीटा ही वैल्यू निकालनी, ये कह सकते हो आप, सही है। तो थीटा यहाँ पर कोस थीटा उस साइड कोस जाएगा तो कोस इनवर्स जाएगा राइट हैंड साइड, वही लिखा हुआ है, कैलकुलेशन और कुछ नहीं, सही है। इसके बाद देखो सारी वैल्यू उठा के यहाँ पर पुट कर दो, एन कैप निकल जाएगा आपका, सही है। तो बस पुट कर दी, कैलकुलेशन है यहाँ पर, जैसे ये मल्टीप्लाई है मतलब लिख रखी है, ठीक है ना, कैलकुलेशन है, सही है। तो इतना आ जाएगा। और इसका नाम, ठीक है ना, इसका नाम क्या हो जाएगा, सेवन टू टू का स्क्वायर रूट, इसका नाम कुछ इस तरीके से हो जाएगा, मतलब थ्री सिक्स वन इंटू टू, सही है, ठीक है ना। और मतलब ये थ्री सिक्स वन वही वो नाइनटीन का होल स्क्वायर, जैसे हमने जो पहली चॉइस थी उसमें मतलब आंसर ये आ रहा था, यहाँ पर भी हम ये नहीं कह रहे कि आंसर मतलब ये दो आएंगे, दो नहीं आ सकते। क्यों, क्यों नहीं आ सकते बताओ? क्योंकि जो आपके पास न्यूमेरिकल में कंडीशन है, ठीक है ना, समझ लो जैसे इस तरीके समझ लो इस मैट्रिक को, जैसे ए क्रॉस बी ये है आपका कोई मतलब इसका रिजल्ट सी वेक्टर मान लिया थोड़ी देर के लिए, सही है। ये किसी एक बार तो ए, ए के परपेंडिकुलर है, एक बार मान लो बी के परपेंडिकुलर है, किसी भी कंडीशन से, ठीक है ना। हमें नहीं पता कि थीटा क्या था ए और बी के बीच का एंगल, तो इसीलिए ये कैलकुलेट किया, ठीक है ना। ये केवल कैलकुलेशन से रिजल्ट मिल जाएगा आपको, सही है। मतलब ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, नाइनटीन, नाइनटीन का होल स्क्वायर थ्री सिक्स वन होता है कैलकुलेशन और कुछ नहीं, ठीक है। तो मतलब फिर पूरे को नाइनटीन से डिवाइड कर दो, रिजल्ट वही, सही है। लेकिन यहाँ पर मेन बात क्या है, ये वाली चीज़ कहाँ से लिख दी, ठीक है ना। आपके पास तो थीटा था ना, हमें चाहिए था फॉर्मूले के हिसाब से साइन थीटा, तो बस क्या कर दो, अब किसी को हो सकता है डायरेक्ट फॉर्मूला पता हो ना हो तो कोई बात नहीं, क्या बता था आसान तरीका, जिसको कन्वर्ट करना है, ठीक है ना, इससे हमें साइन इनवर्स निकालना है। क्यों निकालना है? क्योंकि जैसे बाहर तो साइन, समझने के हिसाब से ये चीज़ है, ठीक है, बाहर तो साइन अंदर कोस इनवर्स। और क्या कहा था, जो ट्रि-, जो भी ट्रिग्नोमेट्री बाहर हो, ठीक है ना, या फिर कहो इसको कह लो अंदर हो, उसका इनवर्स बाहर होना चाहिए। जैसे अंदर इनवर्स है तो बाहर सिंपल होनी चाहिए, और अगर अंदर सिंपल होती तो बाहर उसका इनवर्स होना था, बेसिक बात है, ठीक है। तो मतलब कोस इनवर्स को साइन इनवर्स की टर्म में बना लो, ठीक है। अब डायरेक्ट फॉर्मूला है तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। तो इसी को उठा के थीटा पुट कर दिया। अब ये थीटा और ये थीटा अलग अलग, चलो कंफ्यूज हो गए तो थीटा वन मान लिया समझने के हिसाब से, सही है। तो कोस थीटा वन यहाँ से ये मतलब ये राइट हैंड साइड में चला जाएगा कैलकुलेशन, सही है। एक ये फॉर्मूला बेसिक है साइन स्क्वायर थीटा, चलो हमने थीटा वन माना तो इस हिसाब से हो जाएगी ये चीज़, ठीक है। तो मतलब sine square theta one plus cos square theta one one, और यहाँ से आप कोस थीटा निकाल सकते, जैसे साइन थीटा निकाल सकते हो, और साइन थीटा क्या होगा इस फॉर्मूले के हिसाब से one minus cos square theta, इतनी बात सही है, का स्क्वायर रूट, चलो थीटा वन था इस तरीके से। लेकिन ये मेन चीज़ है कि जब भी वन पावर हटती है प्लस माइनस का साइन आता है, तो यहाँ पर ये चीज़ सही है, और इसलिए आंसर ये हो जाएगा यहाँ पर, ये मेन बात है, ठीक है ना। मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्या होगा कि मतलब चलो ये ही न्यूमेरिकल है, सोच लो, ठीक है ना, कि वहां पर ये पूछ ले आपसे कि कितने मतलब नंबर निकाल सकते हो, मतलब कितने यूनिट वेक्टर आप इस मतलब जो स्टेटमेंट है उससे निकाल सकते हो। बेसिक सोचोगे तो केवल एक, अपने आप दूसरा नहीं हो जाएगा, सिंपल सी बात है। यूनिट वेक्टर कहता क्या है, यूनिट वेक्टर की सिर्फ एक डेफिनेशन है। यूनिट वेक्टर कहेगा क्या कि उसका मैग्नीट्यूड वन होना चाहिए यूनिट वेक्टर का, जैसे मान लो जैसे यहाँ पर सी था, ए क्रॉस बी को या फिर, ठीक है ना, उसका मैग्नीट्यूड वन होना चाहिए, उ-, वो सिर्फ इतना कहेगा। इस बात का मतलब ऊपर ये स-, दोनों प्लस के हों, उससे उससे को कोई मतलब नहीं, दोनों माइनस के हों तो भी उसे कोई मतलब नहीं, एक प्लस का एक माइनस का तो भी कोई मतलब, उस, ठीक है ना, उसे सिर्फ मतलब है इस चीज़ से, सही है। तो इसलिए यहाँ पर प्लस माइनस कहाँ से आ गया, ठीक है ना। अब वो ये प्लस माइनस साइन अगर हम वहाँ पर डायरेक्ट अप्लाई करते, ठीक है ना, तो मतलब कंफ्यूज होते। तो यहाँ पर तो आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि जब भी वन पावर हटती है प्लस माइनस का साइन आता है, सिंपल सी बात है। तो इसलिए मतलब दो यूनिट वेक्टर मिल जाएंगे आपको, सही है। इस तरीके मतलब बेसिक सोचना है, सही है। तो मतलब यहाँ पर क्या है, इस फॉर्मूले की हेल्प से रिजल्ट निकाल लिया, सही है। तो इस तरीके मतलब चॉइस वो भी सही है आपकी, प्लस टू क्लास तक तो मतलब वो चीज़ तंग करेगी नहीं। हाँ, लेकिन जब मतलब स्पेशल की बात आ जाए फिर मतलब वो चीज़ तंग करती है, ठीक है, मतलब वो अधूरा कंसेप्ट है ये कह सकते हैं आप। तो इस तरीके से रिजल्ट निकल जाएगा, सही है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू।